News room live sponsored by Chandragupta academy, top floor, Rama Govind palace, Rewa. नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं श्रेया हाजिर हैं प्रदेश की चार बड़ी खबरों के साथ। पहली खबर की बात करते हैं, Madhya Pradesh में आदिवासी वोट को साधने के को लेकर सियासत काफी तेज हो गई है। बीजेपी और कांग्रेस दोनों ही अब जोर आजमाइश कर रहे हैं आदिवासी वोट बैंक को साधने के लिए। इस क्रम में शिवराज सरकार 15 नवंबर को भोपाल में जनजातीय महासम्मेलन आयोजित कर रही है और इसमें भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शामिल हो रहे हैं। कांग्रेस ने भी अब इसी दिन जबलपुर में जनजातीय सम्मेलन का ऐलान कर दिया है। इसमें कांग्रेस अध्यक्ष व पूर्व मुख्यमंत्री कमलनाथ शामिल होंगे और इसको लेकर मंगलवार को पीसीसी में बैठक भी हुई है। जानकारी के मुताबिक जबलपुर में आदिवासी सम्मेलन पर ये कांग्रेस ये आयोजन इसलिए कर रही है, वो बीजेपी को अपनी ताकत दिखाना चाहती है, बताने जा रही है। और सम्मेलन में प्रदेश भर के आदिवासियों को आमंत्रित किया गया है। पूरी जिम्मेदारी पूर्व वित्त मंत्री तरुण भनोट को सौंपी गई है। बता दें कि इससे पहले 18 सितंबर को जबलपुर में राजा शंकर शाह रघुनाथ शाह के शहीदी दिवस पर बीजेपी ने आयोजन किया था और इसके बाद वहां पर उस आयोजन में गृह मंत्री अमित शाह थे और अब जो आयोजन 15 नवंबर को होने जा रहा है उसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शामिल हो रहे हैं। अमित शाह और मोदी के दौरे को आदिवासियों को 2023 के चुनाव के लिए लुभाने की कोशिश के रूप में भी देखा जा रहा है और इसी कड़ी में कांग्रेस ने भी यह ऐलान कर दिया है कि जबलपुर में जनजातीय सम्मेलन कांग्रेस आयोजित कर रही है। बता दें कि राज्य में तिरालीस समूहों वाले आदिवासियों की आबादी दो करोड़ से ज्यादा है, जो 230 में से चौरासी विधानसभा सीटों पर असर डालती है। Madhya Pradesh में 2018 में विधानसभा चुनाव हुए, बीजेपी को आदिवासियों आदिवासियों ने बड़ा नुकसान पहुंचाया था और अब इसको देखते हुए 2023 के विधानसभा चुनाव में आदिवासी वोट बैंक साधने की पूरी कोशिश बीजेपी द्वारा की जा रही है। आदिवासियों पर सियासत विधानसभा के मानसून सत्र के दौरान से शुरू हुई थी। कमलनाथ ने राज्य का मुख्यमंत्री बनने के बाद पहली बार विश्व आदिवासी दिवस 9 अगस्त को सार्वजनिक अवकाश शुरू कर दिया था और शिवराज सरकार जब फिर से सत्ता में आई तब 2020 को 9 अगस्त को सार्वजनिक अवकाश था, लेकिन इस साल सार्वजनिक अवकाश की सूची में विश्व आदिवासी दिवस को हटा दिया गया था। कमलनाथ ने इसे मुद्दा बनाने में देर नहीं की और शिवराज ने ऐलान किया कि 15 नवंबर को प्रदेश में शहीद बिरसा मुंडा की जयंती पर प्रदेश में बड़ा आयोजन किया जाएगा और अभी आयोजन 15 नवंबर को होने वाला है, जिसमें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भी शामिल होंगे। देखना होगा कि आदिवासी वोट बैंक को साधने के लिए Madhya Pradesh की सियासत किस ओर रुख करती है और क्या कुछ होता है। बढ़ते हैं हमारी दूसरी खबर की ओर। भोपाल में हुई घटना, भोपाल के हमीदिया के कमला नेहरू अस्पताल में हुई घटना अभी या पूरी घटना शांत भी नहीं हुई, मामला अभी पूरी तरीके से सुलझा ही नहीं कि एक और घटना ग्वालियर से सामने आ रही है, जहां पर प्रशासन की लापरवाही उजागर हुई है।
बच्चों के आईसीयू की तस्वीरें सामने आ रही हैं, जहां पर सीवर का पानी भर चुका है। एसएनसीयू में चार दिन से एसएनसीयू बंद है और आलम यह है कि ग्वालियर में डेंगू पीड़ित मरीजों की संख्या इसके कारण बढ़ती जा रही है। बच्चे काफ़ी ज़्यादा इससे प्रभावित हो रहे हैं। चार दिन से अस्पताल में सीवर का पानी घुसा हुआ है। स्वास्थ्य विभाग के आंकड़ों की बात करें तो पिछले 24 घंटे में तिरपन बच्चे डेंगू के सामने आ चुके हैं, प्रभावित हो चुके हैं। राजधानी भोपाल के हमीदिया में जो हादसा हुआ, उस हादसे को लेकर अभी कोई उभरा भी नहीं था और इस पर पूरी जांच चल रही है। तमाम कार्रवाई की बात की जा रही है, प्रदेश सरकार कार्रवाई की बात कर रहा है। शिवराज सिंह चौहान ने आपात बैठक बुलाई। उनका साफ तौर पर यह कहना है कि जो भी जिम्मेदार होगा उस पर कड़ी से कड़ी कार्रवाई होगी, जिन्होंने बच्चों की जान बचाई उनका सम्मान किया जाएगा। तमाम चीज़ें चल रही हैं, लेकिन इस बीच ग्वालियर से जो तस्वीरें सामने आ रही हैं, आईसीयू में इस तरह का सीवर का पानी घुस जाना, एसएनसीयू बंद है चार दिन से और बच्चे काफ़ी ज़्यादा प्रभावित हो रहे हैं। सीवर का पानी, गंदा पानी अस्पताल में घुसना अपने आप में एक बड़ी लापरवाही को उजागर करता है, क्योंकि जहां पर ठीक होने आते हैं लोग, इलाज करवाने आते हैं, वहां पर इस तरह की गंदगी और वहीं से लोग बीमार होकर बाहर निकले, ये काफ़ी बड़ी लापरवाही को उजागर करता है और प्रशासन की लापरवाही को उजागर करता है। अस्पताल प्रबंधन को इस पर खासा ध्यान देना होगा। कई सारी लापरवाहियां उजागर हो रही हैं Madhya Pradesh के अलग अलग अस्पतालों से, जिसको सुधारने की बेहद ज़रूरी है। ये ताज़ा मामला ग्वालियर से आ, सामने आ रहा है, जहां पर आईसीयू में पानी भरा हुआ है सीवर का और एसएनसीयू भी बंद है। ग्वालियर में बच्चे डेंगू से काफी ज्यादा प्रभावित हो रहे हैं इसके कारण। बढ़ते हमारी तीसरी खबर की ओर। इंदौर कोरोना की पहली और दूसरी लहर में सबसे ज्यादा प्रभावित हुआ और अब कोरोना के प्रभाव से बचने के लिए, महामारियों से निपटने के लिए विश्व स्तरीय तैयारी की जा रही है इंदौर में। यहाँ आईआईटी में एक ग्लोबल पैंडेमिक हब बनाया जा रहा है। यूनाइटेड नेशंस के साथ इस संबंध में एमओयू साइन हुआ है, जिसमें वायरस और बैक्टीरिया से होने वाली बीमारियों पर रिसर्च और रोकथाम पर काम किया जाएगा। कोरोना के काल में काल से सबक लेते हुए आईआईटी इंदौर में एक ग्लोबल पैंडेमिक हब बनने जा रहा है। उसमें कोविड के साथ मलेरिया, चिकनगुनिया, डेंगू जैसे वायरस और बैक्टीरिया से होने वाली बीमारियों पर अध्ययन किया जाएगा। बीमारियों की रोकथाम, मैनेजमेंट और कंट्रोल पर यहाँ काम किया जाएगा और इसके लिए यूनाइटेड नेशन, यूनेस्को और विश्व के कई एनजीओ के साथ एमओयू साइन हो चुका है। दरअसल कोविड का जो समय था, पहली और जो दूसरी लहर थी, इंदौर हॉटस्पॉट बना हुआ था। कोरोना के जो सबसे ज़्यादा मरीज़ निकलकर सामने आ रहे थे वो इंदौर से आ रहे थे और वहाँ से अब इस पूरी जो कोरोना काल का समय था उससे सबक लेते हुए आईआईटी इंदौर ने एक ग्लोबल पेंडेमिक हब बनाने जा रही है, जिसमें तमाम महामारियों पर रिसर्च की जाएगी, उनके रोकथाम पर रिसर्च की जाएगी। तो ये अपने आप में इंदौर आईआईटी के लिए बड़ी उपलब्धि होगी और ये तमाम चीज़ें अगर कामयाब हो जाती हैं तो। बढ़ते हैं हमारी चौथी और आखिरी खबर की ओर, जो कि रीवा से है। रीवा में आज लोकायुक्त की बड़ी कार्रवाई हुई है। गोविंदगढ़ थाना प्रभारी और सब इंस्पेक्टर को रिश्वत लेते रंगे हाथों पकड़ा गया है। गोविंदगढ़ थाना प्रभारी को रिश्वत लेते पकड़ा गया दस हज़ार की रिश्वत और सब इंस्पेक्टर को तीन हज़ार की रिश्वत लेते पकड़ा गया है। कुल तेरह हज़ार की रिश्वत मांगी गई थी गोविंदगढ़ थाना प्रभारी और सब इंस्पेक्टर द्वारा। तो तेरह हज़ार की रकम लेते हुए लोकायुक्त की टीम ने धर दबोचा और भ्रष्टाचार निवारण अधिनियम के तहत मामला दर्ज कर लिया है। यहाँ पर लोकायुक्त के नवागत एसपी गोपाल सिंह धाकड़ की यह कार्रवाई है। यहाँ पर टीम पहुँची लोकायुक्त की और गोविंदगढ़ थाना प्रभारी एसएस बघेल और एएसआई देशराज सिंह परिहार के ऊपर कार्रवाई की है। पहले ही शिकायत आ चुकी थी। दरअसल बर्थडे पार्टी में गोली चलाने का मामला कुछ समय पहले ज़िले से उजागर हुआ था, जिस पर कार्यवाही करने को कार्यवाही पर ढील करने को लेकर थाना प्रभारी ने रिश्वत मांगी थी और आर्म्स एक्ट के प्रकरण से नाम हटाने के लिए ये रिश्वत मांगी गई थी और लगातार रिश्वत की मांग की जा रही थी थाना प्रभारी द्वारा और इससे परेशान होकर शिकायतकर्ता ने लोकायुक्त में इसकी शिकायत की। और शिकायत करने पर जब जांच हुई तो ये शिकायत सही पाई गई। लोकायुक्त की टीम ने दबिश देकर गोविंदगढ़ थाना प्रभारी और एएसआई को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया है और रीवा पुलिस अधीक्षक ने भी कार्रवाई करते हुए अधिकारियों को निलंबित कर दिया है। आज की चार बड़ी खबरें, तमाम खबरों के लिए देखते रहिए विन्ध्या टाइम्स। बहुत बहुत धन्यवाद।
News room live sponsored by Chandragupta Academy, top floor.